Hello, praise the Lord, God's morning. प्रभु की आशीष, प्रभु की भलाई आप पर हो, प्रभु की महिमा। I am so happy, मुझे बहुत खुशी है। आज पहला वीडियो बना रहा हूँ मैं visionary radio and tv के नए स्टूडियो से। हाँ, थोड़ी बहुत कमियां हो सकती हैं आज के प्रोग्राम में, and of course because it's a first setting time, hall बड़ा है तो एको भी बहुत ज़्यादा है। I am trying to eliminate almost everything, but we do have such thing to manage all these things. प्रभु सहायता करे, प्रभु की महिमा होती रहे। Well, it's a beginning, every beginning has something new, है ना, कुछ ना कुछ नया है और उस नए में आगे जाकर उसके लिए और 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 परिवर्तन लाने होते हैं ताकि वो बेहतर से बेहतर, उत्तम से उत्तम होता जाए, बढ़ता जाए। प्रभु आपको आशीष करे। हमारे आत्मिक जीवन के समान है, हमने जैसे शुरुआत की उस शुरुआत में हम और अधिक बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं और फिर हम अपने आप को मसीह की देह में उन्नति पाते हुए देखते हैं ताकि हम अपने आप को परमेश्वर के राज्य के लायक बना लें। Hallelujah. God has given us everything. परमेश्वर ने हमें सब दिया है आत्मिक उन्नति के लिए। जो भी आवश्यकता है हमारी वो सब कुछ परमेश्वर ने दिया है। अब ये आप पर और मुझ पर निर्भर करता है कि अपनी आत्मिक उन्नति को परमेश्वर के अनुसार बना लें। आमीन। हालेलुया। प्रभु की महिमा होती रहे। आइए शुरुआत करेंगे आज हम। ये है chapter 46 book of book of यहेजकेल। यहेजकेल की पुस्तक, उसका 46 अध्याय में हम प्रतिदिन की भेंटों के बारे में देख रहे हैं। It's not like you know jolly molly message, but the the book talking about a deep, the word is talking about how we should come to the Lord. कैसे हमें प्रभु के पास आना चाहिए, परमेश्वर ने कैसी व्यवस्थाएं बनाई याजकों के लिए, पर्वों के लिए। आइए पढ़ते हैं। यह है प्रधान और पर्व, प्रधान और पर्व, चैप्टर 46। परमेश्वर यहोवा यूं कहता है, भीतरी आंगन का पूर्वमुखी फाटक। परमेश्वर यहोवा यूं कहता है, भीतरी आंगन का पूर्वमुखी फाटक कामकाज के छह दिन बंद रहे, परंतु विश्राम दिन को खुला रहे। नए चांद के दिन भी खुला रहे। प्रधान बाहर से फाटक के ओसारे के मार्ग से आकर फाटक के एक खंबे के पास खड़ा हो और याजक उसका होम बलि और मेल बलि तैयार करे और वह फाटक की डेवड़ी पर दंडवत करे। जब वह बाहर जाए और फाटक सांझ से पहले बंद न किया जाए, लोग विश्राम और नए चांद के दिनों में उस फाटक के द्वार में यहोवा के सामने दंडवत करे। विश्राम दिन में जो होम बलि प्रधान यहोवा के लिए चढ़ाए, वह भेड़ के छह निर्दोष बच्चे और एक निर्दोष मेढ़े का हो। अन्न बलि यह हो, अर्थात मेढ़े के साथ ऐपा भर अन्न और भेड़ के बच्चों के साथ यथाशक्ति अन्न और ऐपा पीछे हीन भर तेल। नए चांद के दिन वह एक निर्दोष बछड़ा और भेड़ के छह बच्चे और एक मेढ़ा चढ़ाए, ये सब निर्दोष हों। बछड़े और मेढ़े दोनों के साथ वे एक ऐप ऐपा अन्न बलि तैयार करे और भेड़ के बच्चों के साथ यथाशक्ति अन्न और ऐपा पीछे तीन भर तेल। जब प्रधान भीतर जाए तब वह फाटक के ओसारे से होकर जाए और उसी मार्ग से निकल जाए। ओके, अभी शायद आपको इसमें इंटरेस्ट ना आ रहा हो, मुझे भी नहीं आ रहा, <laughs> लेकिन let me tell you something. Now you you can guess guess exactly what exactly God is talking to his people. देखिए, यहाँ पर एक चीज़ के बारे में बातचीत हो रही है। एक नियम परमेश्वर ने दिया है और उस नियम के अनुसार लोगों को बलि देनी है। दूसरी चीज़, ये जो भी बलि दी जा रही है ये निर्दोष हो। निर्दोष का मतलब ऐसा नहीं कि इसने कोई पाप किया हो। निर्दोष से अर्थ ये है कि ये बलि किसी तरह से खराब नहीं होनी चाहिए। ध्यान देने वाली बात यह है, परमेश्वर ने यह कहा, दो बातें मैं बताना चाहता हूं क्यों और ये निर्दोष बलि का अर्थ क्या है। पहली चीज, परमेश्वर ये नियम दे क्यों रहा है? इज़राइल को ये नियम देने की ज़रूरत क्यों है? क्योंकि इज़राइल, जैसे मैंने कई बार कहा, इज़राइल जब मिस्र में था, यानी कि मसीह, ये सब यहूदी यूनानी लोग जब सब वहाँ मिस्र में थे, इन्होंने क्या किया है, मिस्र के वासियों की विधि और उनके व्यवहार, उनके कामों को इन्होंने अपना लिया। वो इनके जीवन की दिनचर्या हो गई। ये अपने परमेश्वर यहोवा का इंतज़ार तो करते थे, लेकिन फिर भी उनमें लिप्त थे, उनके जैसे थे और उनके जैसा व्यवहार भी इन इनके अंदर आ गया था। Because 430 years, 20 years की जो आ, बंधुआई थी, उस बंधुआई ने इनको ऐसा बना दिया। Let me tell you one thing. अब जब ये घटनाएं घटी तो परमेश्वर यहोवा इन्हें वहाँ से बाहर निकालना चाहता है और परमेश्वर इसलिए इनको ऐसी विधि दे रहा ताकि ये सब गलती ना करें, क्योंकि इन्होंने गलती की। जब परमेश्वर इन्हें ले आया, कहाँ ले आया? परमेश्वर ले आया मिस्र से बाहर निकाल के, तो परमेश्वर ने इन्हें शिक्षाएं दी, आज्ञाएं दी, लेकिन उन्होंने बात नहीं मानी। इसलिए परमेश्वर ऐसी विधियां इनको दे रहा है। लेकिन विधियों के साथ साथ एक और चीज़, अभी निर्दोष बलि क्यों है? क्या परमेश्वर को पहले नहीं पता था? परमेश्वर को पहले ही पता था कि ये बलि बाद में जाकर कैसे चढ़ाने वाले हैं। कोई भी जानवर मिला, जैसा भी मिला, चढ़ा दिया। But now God is saying that निर्दोष का अर्थ है कि परमेश्वर चाहता है कि वो अपनी बलि पर अपने समर्पण पूरा मन लगाए, ध्यान लगाए। यूं ही नहीं मैं परमेश्वर के सामने आ गया, पर जब मैं बलि लेकर आऊं तो अच्छी तरह देखभाल करके लाऊं कि बलि में कोई भी प्रकार का दोष ना हो। मतलब काना ना हो जानवर, लूला ना हो, लंगड़ा ना हो, बीमार ना हो, उसका शरीर कोई अंग भंग ना हो, और अगर वो ब्लैक है तो उसमें दूसरे दाग ना हो, अगर वो दूसरे दाग वाला है तो फिर इस तरह का ना हो। बिल्कुल सोची समझी और सही तरह की भेंट प्रभु के सामने लेकर आए। What about the New Testament? Is this really gives us something in the New Testament? Yes, we are the believers, those who are walking in the Lord in the New Testament time.
हम जो मसीह विश्वासी लोग हैं, नए नियम के समय में प्रभु में चलते हैं, आपके और मेरे लिए क्या है? The same way here is the sacrifice. जो बलिदान है वो ब्लेमलेस है, वो बिना किसी बात के। लेकिन आज हमारे जो, आज हमारे जो, आज का जो समय है, हमारे बलिदान, हमारी सेवा, हमारा व्यवहार, हमारा कार्य, वो भी ब्लेमलेस हो। प्रभु के सेवक के लिए हम जो कुछ करते हैं उसमें करते हैं हल्का सा दे दो, छोटा सा दे दो, अरे चलता है। या फिर किसी भाई या बहन को कुछ देना हो तो बोले इनके लिए ऐसा ही चलता है, उसके लिए बढ़िया लेके चलो, इसके लिए ऐसा लेके चलो। आप किस किस के साथ सेवा करते हो, किस किस के लिए सेवा करते हो? आप चाहे मनुष्य के लिए करते हो, प्रभु के सेवक के लिए करते हो, या किसी और व्यक्ति के लिए करते हो, ये याद रखो आप जो कर रहे हो परमेश्वर के नाम पर कर रहे हो, तो आपकी सेवा जो है वो उत्तम होनी चाहिए, बेस्ट होनी चाहिए। आमीन। एंड वर्स नाइन, जब साधारण लोग नियत समूह में यहोवा के सामने दंडवत करने आए, तब जो उत्तरी फाटक से होकर दंडवत करने को भीतर आए वह दक्षिण फाटक से होकर निकले, और जो दक्षिण फाटक से होकर भीतर आए वह उत्तरी फाटक से होकर निकले। अर्थात जो जिस फाटक से भीतर आया हो वह उसी फाटक से न लौटे, अपने सामने ही निकल जाए। आ, जब वे भीतर आए तब प्रधान उनके बीच होकर आए, और जब वे निकले तब वे सब, तब वे एक साथ निकले। अब नोटिस करने वाली बात है, देखिए मैं मंदिर में सेवा करता था, मतलब अपने बचपन के समय में जब मैं मंदिर में जो सेवा करता था, तो मंदिर में काम करते समय हमें ये सिखाया गया था कि अपनी पीठ उस मूर्ति की तरफ नहीं करके बैठना, उस मूर्ति की तरफ करके नहीं आना जिस मूर्ति की हम लोग पूजा करते हैं। मैं परनामी समाज में, परनामी समाज के मंदिरों में था, तो वहाँ पर मूर्ति पूजा नहीं होती, वहाँ पर होते हैं खड़ाऊ एंड मुकुट पूजा। कृष्ण की आराधना करते हैं परनामी समाज में। तो कृष्ण की जो आराधना करते थे, और वैसे भी मैं दूसरे देवी देवताओं की भी सबकी करता तो because I am a Brahmin, again मेरी मदर साइड वो परनामी समाज से, तो मैं परनामी समाज में कृष्ण की जो है पूजा होती थी, और जो पूजा का एक समय था, तरीका था, और वो जो सब कुछ, वो जो व्यवस्थाएं थी, उसमें किसी भी रीति से अपनी पीठ ना दिखाओ, अच्छे से बर्ताव करो। ये सब चीज़ें मैंने बचपन से ही सीखी ताकि हम अच्छे से बर्ताव करें अपने उस विश्वास के अनुसार जो हमारा पुराना था। परमेश्वर आपको और मुझे सिखा रहा है क्यों? हम देखिए ये सब चीज़ें जब हम सीखते हैं, हम आदर सम्मान सीखते हैं, तो हम परमेश्वर का आदर सम्मान करना सीखते हैं। विदेशों से जब लोग आते हैं तो अपनी बाइबल ठीक से नहीं पकड़ते, है ना, पैरों के नीचे रख देते हैं, उसका अनादर जैसा व्यवहार करते हैं, कुछ भी उनका तरीका नहीं है। मुझे एक बहन ने कहा था, वो रोज़ वीडियो देखती हैं, उन्होंने कहा कि मुझे ये पसंद नहीं है कि कोई भी बाइबल जो है अपने पैरों पर रखे, उसे हाथ में रखिए, होल्ड द बाइबल, और maybe you have table और समथिंग which is absolutely right. मैं उसे पसंद करता हूँ इस बात को। मैं परमेश्वर के वचन को जब भी कभी रविवार को बैठकर, जब भी मैं चर्च में जाऊँगा, मैं कभी टी शर्ट नहीं पहनता, राइट। ये तो गर्मी मौसम, क्योंकि हमारा प्रदेश ऐसा है, एंड <laughs> रोज रोज शर्ट प्रेस करने में भी बहुत जोर आता है यार। तो that's what I otherwise church में मैं हमेशा plain pant and plain shirt पहनता हूँ ताकि वो एक आदर का हो। और मैंने चर्च में सबको निम कहा है, अगर कोई टी शर्ट पहन के आएगा मैं पुलपिट पर चढ़ने नहीं दूंगा। इसलिए नहीं कि कोई नियम है, परंतु इसलिए कि हमारे जीवन में परमेश्वर के प्रति आदर होना चाहिए। अगर कोई टी शर्ट पहन के आए तो ऐसा नहीं कि उसका कुछ अर्थ बदल जाएगा। We should give the reference to the Lord, आदर देना चाहिए और यही आदर परमेश्वर सिखा रहा है। ग्यारह पद में, पर्वों और अन्य नियत समयों का अन्न बलि बछड़े पीछे ऐपा भर और मेढ़े पीछे ऐपा भर का हो और भेड़ के बच्चों के साथ यथाशक्ति अन्न और ऐपा पीछे हीन भर तेल। फिर जब प्रधान होम बलि या मेल बलि को स्वेच्छा बलि करके यहोवा के लिए तैयार करे, तब पूर्वमुखी फाटक उनके लिए खोला जाए और वह अपना होम बलि या मेल बलि वैसे ही तैयार करे जैसे वह विश्राम दिन को करता है। तब वह निकले और उसके निकलने के पीछे फाटक बंद किए जाए। प्रतिदिन की भेंट है। प्रतिदिन तो वर्ष भर का एक निर्दोष भेड़ या बच्चा यहोवा के होम बलि के लिए तैयार करना, यह प्रतिभोर को तैयार किया जाए। प्रतिभोर को उसके साथ एक अन्न बलि तैयार करना, अर्थात ऐपा का छठवां अंश और मैदा में मिल मिलाने के लिए हनी भर तेल की तिहाई यहोवा के लिए सदा का अन्न बलि नित्य विधि के अनुसार चढ़ाया जाए। भेड़ का बच्चा अन्न बलि और तेल प्रति भोर को नित्य होम बलि करके चढ़ाया जाए। Do you think is it necessary to have like you know sacred worship system and plans? Do you think is it necessary? आज के जीवन में अगर हमारे पास ऐसी नियम और विधियां होती तो हम सब फेल होते, तब भी पूरा हो भी नहीं पाया और आज भी नहीं हो सकता था। God has given us free will. परमेश्वर ने फ्री विल दिया because now the salvation does not come by law, the salvation comes by grace. हमारा उद्धार नियम और व्यवस्था के अनुसार नहीं है, हमारा उद्धार अनुग्रह से है जो कि परमेश्वर ने किया है yashu mashi के लहू के द्वारा। हालेलुया। एंड now verse 16, 16 पद में प्रधान और भूमि का भाग। परमेश्वर यहोवा यूं कहता है, यदि प्रधान अपने किसी पुत्र को कुछ दे तो वह उसका भाग होकर उसके पोतों को भी मिले, भाग के नियम के अनुसार वह उनका भी निज धन ठहरे। परंतु यदि वह अपने भाग में से अपने किसी कर्मचारी को कुछ दे तो छुट्टी के वर्ष तक वो तो वह उनका बना रहे, परंतु उसके बाद प्रधान को लौटा दिया जाए और उसका निज भाग ही उसके पुत्रों को मिले। प्रजा का ऐसा कोई भाग प्रधान न ले जो अंधेरे से उनकी निज भूमि से छीना हो। अपने पुत्रों को वह अपनी ही निज भूमि में से भाग दे, ऐसा ना हो कि मेरी प्रजा के लोग अपनी निज भूमि से तितर बितर हो जाएं।
ओके, अब बहुत खास तौर से ध्यान दीजिए, ये जो पार्ट है 16 से 18 में जो हमने पढ़ा, यहाँ पर बहुत खास बात है। हमारा व्यवस्था, हमारी, हमारे काम और हमारी शिक्षा जो है वो कैसी हो। मैंने बहुतों को देखा है कि लोग जो हैं या तो डरा कर या धमका कर लोगों से लेते हैं। अब ये अभी दुनिया भर तो ना जो है बकवास करती है, दुनिया भर बोलती है कि धर्म परिवर्तन, धर्म परिवर्तन। मैं हमेशा कहता हूँ कि आप जोर ज़बरदस्ती से किसी को आधी रोटी ज़्यादा नहीं खिला सकते। एक बाप अपने बच्चे को आधी रोटी ज़बरदस्ती नहीं खिला सकता। तो क्या सोचो कि क्या यह संभव है कि कोई किसी का धर्म परिवर्तन ज़बरदस्ती कर सकता है? हाँ, एक चीज़ हो सकती है, आप उसे डरा सकते हो। धार्मिक व्यवस्थाएं और धार्मिक कानून जो है कई बार लोगों को डराने के लिए काम में ली जाती हैं। जैसे कि अगर आपने ये फ़ोटो को लाइक नहीं किया तो आपके लिए ना जाने आज क्या हो जाएगा, आज अगर आपने ये नहीं किया तो आज तुम्हारे लिए ये हो जाएगा। ये डराया जा रहा है। Do you think is that happens? क्या ये होता है? ये nothing, it's it's a nonsense. और जो धार्मिक इन बातों से डरते हैं उनको बुरा लगता है, मतलब they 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 do it, they they do that, वो वो करते हैं ये काम क्योंकि उनको धार्मिक प्रवृत्तियों से, धार्मिक नियमों से डर लगता है। पर असलियत में ऐसा नहीं होता ना। हमें परमेश्वर ने सत्य दिया है, सत्य ने हमें आज़ाद किया है, and that's what we know this. तब हम जानते हैं। थोड़ा सोच के देखिए, ये जो धार्मिक व्यवस्थाएं हैं मनुष्य को बर्बाद करने के लिए, और यहाँ पर जो याजकों की बात की गई है, याजक ने अगर किसी को अपनी कोई संपत्ति दी है तो सातवें साल वो फ्री हो जाएगी, याजक के पास लौट आएगी, जो याजक का था और वो उसके पुत्रों का और उसके लोगों का रहेगा। लेकिन साथ ही साथ देखिए, अभी हमारे भारत में भी कानून है, I don't know आपके यहाँ किस तरह से बोलते हैं, हमारे यहाँ कुछ ज़मीनें हैं और उन ज़मीनों को कैसे कहते हैं, मंदिर पेटे की। मंदिर पेटे के मतलब मंदिर के नाम की। अगर मंदिर के नाम की कोई ज़मीन है और उसे लोगों ने ले लिया है, जब तक कि जब तक लोग रह रहे हैं उस पर कोई दिक्कत नहीं है, और जब मंदिर ये कहे कि हमारी संपत्ति हमको लौटाओ तो वहाँ पर चाहे महल बनाओ, वो सब तोड़कर मंदिर को दी जाएगी। That is the law of the land in Rajasthan. I don't know about the other states in the India, definitely ये होगा ही, पर ये यहाँ का नियम है, और अगर ऐसा है तो फिर मुश्किल हो सकती है। तो ऐसी कुछ चीज़ें हैं, उन सब चीज़ों से समझकर ऐसा ना हो कि याजक डरा के या ऐसे व्यवहार करके या किसी और बात करके कि उनसे कुछ संपत्ति ले ना ले। आज मुझे नहीं लगता ऐसा होता है, but yes this need to be understand. But yes, Hinduism and other जो रिलीजन है, इनमें ये सब बातें बहुत सुनने को मिलती हैं। 19 वर्स, मंदिर के रसोई घर, अच्छा लगता है ना रसोई घर। सुनिए 19 वर्स, फिर वह मुझे फाटक के एक ओर के द्वार से होकर याजकों की उत्तरमुखी पवित्र कोठरियों में ले गया। वहाँ पश्चिमी और के कोने में एक स्थान था। तब उसने मुझसे कहा, यह वह स्थान है जिसमें याजक लोग दोष बलि और पाप बलि के मांस को पकाएं और अन्न बलि को पकाएं, ऐसा ना हो कि उन्हें बाहरी आंगन में ले जाने से साधारण लोग पवित्र ठहरे। तब उसने मुझे बाहरी आंगन में ले जाकर उस आंगन के चारों कोनों में घुमाया और आंगन के हर एक कोने में एक एक ओट बना था, अर्थात आंगन के चारों कोनों में चालीस हाथ लंबे और तीस हाथ चौड़े ओटे थे। चारों कोनों के ओटों की एक ही माप थी। भीतर चारों ओर दीवार थी और दीवारों के नीचे पकाने के चूल्हे बने हुए थे। तब उसने मुझसे कहा, पकाने के घर जहाँ भवन के टहलुए लोगों के बलिदानों को पकाएं, वे ये ही है। हर चीज़ के लिए एक व्यवस्था है और कानून व्यवस्था है। मैं सोच रहा था, शायद ये कल या परसों की बात है, हाँ, आज मैं घर पर सैंडविच बना रहा था। मैं बच्चों के लिए आज मैं घर से सुबह साढ़े सात बजे निकला। आई मीन कल की बात है ये। तो आ, जब मैं निकल रहा था तो सैंडविच जब मैं बना रहा था, then I saw that कि पुराने समय में ये व्यवस्था थी कि सुबह पानी आएगा और सुबह उठ के पानी भरने के साथ साथ तुरंत नहाना है और नहाने के साथ साथ पूजा पाठ करनी है, पूजा पाठ करने के साथ साथ तब नहा धो के तैयार होके फिर किचन में जाना है। क्योंकि मैं बहुत सालों तक अकेला रहा, माँ नहीं थी घर में, बहन थी, बहन भी आ, उनकी भी शादियाँ हो गई तो मैं अकेला रह गया, एक छोटी बहन थी एंड डैडी, हम तीन लोग थे। तो घर में जब सब काम करना तो नहा धो के सब काम करना और फिर खाना बनाना, that was my daily job. मैं सुबह एक घंटे में मैं पूरी साफ़ सफाई, खाना बना लेता, रोटी बना लेता, सब्जी बना लेता, पूरी साफ़ सफाई, पोछा तो कभी कभी लगाता था <laughs> तो ये मैं करता था। But that was the day. But after coming into the Lord, पानी की व्यवस्था ये है कि पानी तो टैंकी से आता, तो कोई नल तो आता ही नहीं आप। ओके, एंड अभी नहा धो के सब कुछ कर लेंगे और सब कुछ करने के बाद, तैयार होने के बाद जो है सीधा जाके अब खाना खाएंगे, क्योंकि मेरी वाइफ बनाती है और मेरी वाइफ भी सुबह उठ के रोज़ नहीं, सुबह उठ के जो है वो नहीं नहाती है। सब कुछ काम करने के बाद, पसीने से तर बतर होने के बाद, फिर जाके जब सब काम हो गया फिर वो नहाएगी और फिर वो आराम से खा के फिर बाकी सब घर के दूसरे काम थे, क्योंकि किचन में जाना है तो पसीना बहाना है। This is how the life is. What is the difference? The Old Testament talks about your purity, और ये प्योरिटी जो है शारीरिक हुआ करती थी और शरीर से ही मन तक पहुंचती थी। But in the New Testament it is quite opposite. New Testament it's start from your heart, दिल से शुरुआत होती है, मन से शुरुआत होती है, उसके बाद आपके शरीर में पहुंचती है।
See the difference. अगर ये वही व्यवस्था होती then you can't be holy as Lord wants you to be. आप पवित्र नहीं हो सकते थे, क्योंकि जो परमेश्वर आपसे चाहता जिस रीति से आप वैसे नहीं हो सकते थे। बट यू आर नाउ, क्योंकि परमेश्वर ने आपको चुना है। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो, प्रभु की महिमा हो, प्रभु की जय जयकार हो। संगति करते रहो। ये है पवित्र Bible. Will talk again tomorrow. हम फिर बात करेंगे। Let's pray. Father Lord, thank you for this great day. प्रभु अनुग्रह के लिए शुक्रिया। और प्रभु मेरे भाई मेरे बहन को आशीषित कर, फलवंत और बलवंत कर, इनके परिवारों को आशीष कर। प्रभु हम स्टूडियो के लिए प्रार्थना करते हैं। आज पहला वीडियो मैंने रिकॉर्ड किया है और प्रभु सारी ज़रूरतें अभी बाकी जो हैं उन सबको तू प्रभु पूरा कर, अपने हाथ को बढ़ाकर तेरी योजनाएं पूरी हो, इस्तेमाल कर अपने राज्य के लिए। yashu mashi नासरी के नाम से मांगते हैं, आमीन। आमीन। Praise the Lord. बहुत जल्दी मैं पूरे स्टूडियो, स्टूडियो का टूर जो है पूरा हो जाए एक बार। I will give you the video. अभी बहुत सारी चीज़ें इस कमरे में भी बहुत कुछ फैला पड़ा है। I will give you the full video later on. प्रभु की आशीष हो। आमीन। Praise the Lord. इस खूबसूरत दुनिया के अलग-अलग चेहरे, कोने-कोने के चेहरे, इस देश के चेहरे, उस देश के चेहरे, चेहरा कोई भी हो, लेकिन उस पर मुस्कुराहट सिर्फ yashu mashi के नाम के कारण ही होती है।